हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं INFORMATIONAL CLASSES. आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं Teaching aptitude शिक्षण शास्त्र प्रैक्टिस सेट 12 है। अभी तक जो भी सेट बनाया गया है नहीं देखें तो जरूर देख लीजिएगा। और आज हम लोग इस वीडियो में यानी इस प्रैक्टिस सेट में थोड़ा सा अपना लेवल बढ़ाएंगे टीचिंग, Teaching aptitude का, और कठिन से कठिन सवाल को इसमें शामिल किया गया है। तो अगर आप इस सेट को बना लेते हैं और अधिक नंबर ला लेते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपके आने वाले टेट या जो भी स्टेट होने वाला है उसमें आपको कितना मार्क्स आएगा, क्योंकि आपका लेवल पता चलने वाला है। थोड़ा सा कठिन सवालों को डिस्कस करेंगे हम लोग इस वीडियो में, और आप बतलाइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपका कितना नंबर आया, ये ज़रूर बतलाइएगा। और दूसरा बात कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा ज़रूर, ताकि आप हमारा मोटिवेशन बढ़ सके। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पहला सवाल, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपका नंबर कितना आया। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। एक नंबर सवाल यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक अध्यापक का सबसे बड़ा शत्रु हो सकता है उसका प्रधानाचार्य, उसका धन का लोभ, उसका उदंड छात्र, या उसका अहंकार जो उसके अंदर गुणात्मक सुधार आने नहीं देता है। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल। यहाँ पे देख सकते हैं दो नंबर सवाल दिया गया है, जटिल समस्याएं आपको प्रेरित करती है आत्मविश्वास पैदा करने के लिए, अधिक कार्य करने के लिए, निराश करने के लिए या कम कार्य करने के लिए। तो क्या होगा इसका ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। यहाँ पे, यहाँ पे तीन नंबर सवाल आप देख सकते हैं, आजकल समाज में शिक्षक को पहले जैसी प्रतिष्ठा प्राप्त नहीं है, उस प्रतिष्ठा को पुनः प्राप्त करने के लिए आपका विचार अपेक्षित है। यानी क्या आपका विचार हो सकता है कि पुनः जैसी प्रतिष्ठा मिलती थी शिक्षकों को पहले, वैसी आज भी मिलने लगी। शिक्षक ट्यूशन के पेशे को छोड़ें। दूसरा है, शिक्षक अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करें, शिक्षक अपने आचरण में सुधार लाएं। तो देखिए ए बी सी सभी सही है, यानी इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे, और चार नंबर सवाल है हमारा, शिक्षा के क्षेत्र में आप उपयुक्त एवं योग्य व्यक्तियों को किस प्रकार प्रेरित करेंगे? पद देकर, प्रशंसा द्वारा, बी अच्छे वेतन द्वारा, शोध प्रोत्साहन और पुरस्कार देकर, नहीं बता सकते। क्या होगा इसका राइट आंसर जरूर बतलाइएगा। चलिए मैं आपको बतलाता हूँ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे, और यहाँ पे पांच नंबर सवाल देख सकते हैं, अध्यापक की दैनिक दिनचर्या का अंग होता है दैनिक रूप से वाचनालय जाना तथा पत्र पत्रिकाओं को अध्ययन करना, छुट्टी के दिनों में धार्मिक स्थलों पर घूमना, या छात्र के अधिगम की दर को बढ़ाने के लिए निरंतर चिंतनशील और कक्षाएं में नए नए प्रयोग करना। क्या हो जाएगा? तो देखिए यहाँ पे आपको बतला दें, ए और सी दोनों राइट है, तो यानी ऑप्शन नंबर डी दिया गया आपका ए और सी दोनों, तो यानी यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल। यहाँ पे सिक्स नंबर सवाल दिया गया, शिक्षकों के अधिकारों की रक्षा के संबंध में आपके विचार में शिक्षकों की यूनियन होना चाहिए, शिक्षकों के अधिकारों का सम्मान हमेशा से होता रहना चाहिए, शिक्षकों के अधिकार की रक्षा समाज की जिम्मेवारी है और शिक्षकों का अधिकार एक्ट होना चाहिए। तो इसका क्या राइट आंसर हो जाएगा? तो आपको बतला दें कि इसका जो राइट आंसर होगा यानी शिक्षकों के अधिकार की रक्षा समाज की जिम्मेवारी होना चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यदि यदि कोई छात्र अध्यापक के निरंतर प्रयास के बावजूद बार बार कक्षा में फेल हो रहा है तो इसका संभावित कारण हो सकता है छात्र की बुद्धि की औसत से बहुत नीचे होना, अभिभावक का उस पर ध्यान न देना, छात्र का उदंड होना या सभी। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि उसकी जो बुद्धि औसत से बहुत कम है, इस कारण से वो बार बार क्या हो रहा है, फेल हो रहा है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे। आज हम लोग 25 सवाल को डिस्कस करने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आजकल स्कूलों में अधिक बल दिया जाता है, क्या चीज़ पे आजकल सबसे ज़्यादा बल दिया जाता है स्कूलों में, आप देखे होंगे। सूचनाओं को रटवाने पे, परीक्षा पास करवाने पे, छात्रों में ज्ञान के संग्रह करने पर और विज्ञान विषयों के शिक्षण में। देखिए आप यहाँ पे देखेंगे सब आपको अच्छा लगेगा, लेकिन इसमें सबसे पहले नंबर पे कौन आएगा तो आपको बतला दें इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सूचनाओं को रटवाने पे ज़्यादा बल दिया जा रहा है आजकल के स्कूलों में। बस आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे। अच्छे पारिवारिक परिवेश वाले बच्चे ही आगे बढ़ पाते हैं, इस संदर्भ में आपका मत है कि इनके बच्चों में सभी सुख सुविधाएं मौजूद रहती हैं, इनके बच्चे में ऊपर कोई बोझ नहीं रहता है, अच्छे पारिवारिक परिवेश में कलेश नहीं मिलता है, इनके बच्चे अच्छे लोगों के संपर्क में रहते हैं। तो इसमें देखिए आपको सबसे अच्छा उपयुक्त चुनना है आंसर, तो इसका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यही इसका राइट आंसर, यानी अच्छे पारिवारिक परिवेश में कलेश नहीं होता है, जो अच्छा परिवार होगा उसमें कलेश तो होने वाली कोई संभावना ही नहीं है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे। और यहाँ पे दस नंबर सवाल है, यदि शिक्षक कहे कि मैं जो करता हूँ उसकी ओर ध्यान ध्यान मत दो और मैं जो कहता हूँ उस पर आचरण करो, तो यानी एक शिक्षक कहता है कि मैं जो करता हूँ उस पर ध्यान मत दो और जो मैं कर कहता हूँ उस पर आचरण करो, तो समाज का इससे क्या प्रभाव पड़ेगा, यानी समाज पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। शिक्षक पर संदेह होगा, समाज शिक्षक का अनुसरण करेगा, समाज दिशाहीन हो जाएगा या वह शिक्षक कहलाने लायक नहीं होगा। तो देखिए इसमें राइट आंसर हो जाएगा समाज दिशाहीन हो जाएगा, क्योंकि एक शिक्षक की जिम्मेवारी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि समाज को सही दिशा में ले जाए। तो वहीं अगर जो कहे और ना करे तो ये समाज क्या हो जाएगा, दिशाहीन हो जाएगा। आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। हम लोग ग्यारह नंबर सवाल यहाँ पे देख सकते हैं, शिक्षक की कथनी और करनी में किसने कहा था? यानी कहते हैं वही करना चाहिए, कोई फर्क नहीं होना चाहिए। क्या किसने यह कथन बोला था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ग्यारह का आपका क्या हो जाएगा, बी, महात्मा गांधी ने कहा था। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे। और बारह नंबर सवाल है, कक्षा में छात्र छात्राओं का ध्यान विकसित करने के लिए आप छात्र छात्राओं में जिज्ञासा का विकास करेंगे, बच्चों को कहानियाँ सुनाएंगे, भाषा ठीक प्रकार से तैयार करेंगे या कक्षा में जोर से बोलेंगे, क्या करेंगे आप? तो आपको बतला दें जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, यानी छात्र छात्राओं में जिज्ञासा का विकास करेंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे, प्राचीन काल में औपचारिक शिक्षा का स्वरूप था बौद्धिक कौशल का विकास, धार्मिक संस्कारों का ज्ञान या मानव मूल्यों का संप्रेषण या व्यावसायिक शिक्षा, क्या था? यानी जो प्राचीन काल में, तो आपको बतला दें प्राचीन काल में जो मेन प्राचीन काल में औपचारिक शिक्षा का स्वरूप था वो धार्मिक संस्कारों का ज्ञान ही था। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे। और यहाँ पे चौदह नंबर सवाल है हमारे सामने, आपके विचार से शिक्षा में हो रहे हरास को रोकने के लिए आवश्यक है विद्यालय में पुलिस की व्यवस्था की जाए, विद्यालय में खेल की समुचित व्यवस्था की जाए, छात्र छात्राओं के गृह कार्य के प्रति अभिभावकों की जागरूकता या अध्यापकों द्वारा नियमित कक्षा। तो देखिए इसमें आप देखेंगे तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी जो भी शिक्षकगण हैं या शिक्षक हैं, अध्यापक हैं, उनको नियमित कक्षा में शिक्षण करने से ही इसमें हम लोग वृद्धि ला सकते हैं, विकास कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और अगला सवाल देखते हैं। पंद्रह नंबर सवाल दिया गया है कि शिक्षण में विभिन्न शिक्षण विधि का प्रयोग करके से क्या होता है? छात्रों का ध्यान केंद्रित रहता है, छात्रों को भली प्रकार समझ में आ जाता है, कक्षा की पढ़ाई रोचक बन जाती है। क्या होगा इसका राइट आंसर? तो बतला दें ये सभी, यानी केंद्रित भी होगा और समझ में भी आएगा और रोचक भी बन जाएगा कक्षा, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी ए बी सी तीनों सही है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे। और सोलह नंबर सवाल है, एक अध्यापक का सिस्टम गुण है, यानी सिस्टम गुण क्या होगा? अध्यापक के प्रति पूर्ण यानी अध्यापन के प्रति पूर्ण समर्पण या अध्यापक के प्रति उच्च चरित्र। तो आपको बतला दें यहीं पे इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी आप अध्यापन के प्रति पूर्ण समर्पण आपको होना चाहिए, उसके बाद ही आपका यानी आपका धर्म टीचिंग ही है, यानी अध्यापन ही है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। इसके बाद यहाँ पे सत्रह नंबर सवाल दिया गया है, कक्षा में संप्रेषण की सबसे शक्तिशाली बाधा है बाहरी हस्तक्षेप, शिक्षण सामग्री का अभाव, शिक्षक के स्तर पर भ्रांति या कक्षा में शोरगुल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। यहाँ पे अठारह नंबर सवाल है, विद्यालय में कार्यानुभव के अंतर्गत नर्सरी तैयार करानी है किंतु छात्र काम करने से कतरा रहे हैं, तो आप उन्हें अपने कठोर अनुशासन के बल पर काम कराने की विवश करेंगे, स्वतंत्र छोड़ देंगे या कार्य स्वयं यानी स्वयं कार्य में भाग लेकर प्रेरित करेंगे या सामाजिक कार्य का प्रभावनात्मक भाषण देंगे। तो देखिए आप खुद उनको करके दिखाएंगे, उनको प्रेरित करेंगे कि देखो मैं कर रहा हूँ तो तुम लोग को भी करना चाहिए, यानी आप खुद उन लोगों को जब करने जाएंगे तो वो लोग खुद प्रेरित हो जाएंगे आपसे, तो वो करने लगेंगे। यही राइट आंसर रहेगा, यानी अठारह का सी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। गणित शिक्षण के लिए निम्न में से कौन सी संप्रेषण रणनीति सर्वाधिक उपयुक्त है? निरंतर गद्य रणनीति, निर्णायक तालिका, एल्गोरिथम या समन्वयन रणनीति। तो इसका राइट आंसर होगा गणित के लिए एल्गोरिथम, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल यहाँ पे। और यहाँ पे बीस नंबर सवाल है, अध्यापन संगठन का दायित्व तो होना चाहिए शिक्षकों द्वारा सरकार के बीच मध्यस्थ बनकर काम करना या शिक्षकों की समस्या पर विचार करना तथा उन्हें दूर करने का प्रयास करना या हड़तालों या रैलियों का आयोजन करना या सरकार पर दबाव डालना। यानी बीस नंबर का क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। और यहाँ पे इक्कीस नंबर सवाल को हम लोग देखेंगे। यहाँ पे पढ़ाते समय कक्षा में अध्यापक का विश्वास कब डगमगाता है? जब वह छात्रों की रुचि को बढ़ाने के लिए उपयुक्त युक्तियों का प्रयोग नहीं करता, जब उसकी छात्रों पर पकड़ नहीं होती, या जब वह पाठ की पूरी तरह से तैयारी करके नहीं आता है। यानी 21 का क्या हो जाएगा तो आपको बतला दे, जब आप डगमगाएंगे कब, जब आप पूरी तरह से कक्षा में जाएंगे और उस पाठ की तैयारी करके नहीं जाएंगे और जो पढ़ाना है आपको तैयारी नहीं किए हैं पहले से, तो आपको डगमगाना पड़ जाएगा। इसलिए आपको पहले से ही पूर्ण तैयार करके, यानी आप तैयार करके जाएंगे उस कंटेंट को, उस चैप्टर को, तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा, विश्वास आएगा, तो आप आसानी से पढ़ा सकते हैं, आपका विश्वास डगमगाएगा नहीं। यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। अध्यापकों के सुझाव के बावजूद कोई अपनी स्वच्छता का ध्यान नहीं रखता है तो अध्यापक को चाहिए कि वह छात्र को अर्थदंड दे, उसके अभिभावक को सूचित करे, कारण का पता करे या अन्य छात्रों को समक्ष शर्मिंदा करे। तो देखिए आप एक अध्यापक हैं तो आपको जिम्मेवारी बनती है, यानी जिम्मेवारी यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आप पहले समस्या यानी कारण क्या रीज़न है उसको पता करेंगे, उसके बाद कोई उसका हल निकालेंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। और यहाँ पे देख सकते हैं ट्वेंटी थ्री यानी तेईस नंबर सवाल, आपके छोटे भाई बहन समय का सही उपयोग नहीं करते हैं तथा पढ़ने के समय टीवी भी देखने देखते हैं, तो आप करेंगे क्या? उन्हें देखने से मना करेंगे या उन्हें समझाएंगे कि समय का सही उपयोग करो, या ऑप्शन नंबर डी है उन्हें समझाएंगे कि पढ़ने के समय टीवी न देखें। तो देखिए आप तो समझाते ही हैं बार बार कि समय का सही उपयोग करना चाहिए, तो आप ये कहेंगे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि पढ़ने के समय कम से कम तो टीवी नहीं देखना चाहिए, ये बात जरूर कहेंगे, यानी तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। शिक्षण व्यवसाय को अपनाने के पीछे निम्न में से एक को छोड़कर सभी कारण हो सकते हैं, यानी इसमें से एक ही गलत दिया हुआ है उसको चुनना है कि आप टीचर बनना चाहते हैं ठीक है, लेकिन क्या कारण है कि आप उसको नहीं मानेंगे, यानी उसके प्रति आपका कोई विचार नहीं है और टीचर बनना चाहते हैं। तो चलिए, ये समाज सुधार की भावना, स्वयं को एक अच्छे शिक्षक के रूप में स्थापित करने की लालसा, ये तो सबको रहती है। सेवानिवृत्त के बाद प्राप्त होने वाले लाभ या छात्रों के सर्वांगीण विकास के लिए प्रयास करना। तो देखिए जो यानी आप टीचर बन गए तो ये नहीं कि आपको सब कुछ मिलेगा, लाभ मिलेगा, ये मिलेगा, ये ध्यान नहीं रखना चाहिए। तो यही इसका यही नहीं होना चाहिए, यही इस, इसका कारण नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं अगला सवाल। यहाँ पे यानी आज का लास्ट सवाल है, यानी 25 नंबर सवाल है। छात्रों में बड़ों के प्रति आदर की भावना के विकास के लिए कक्षा में उपयुक्त उदाहरण देना चाहिए। अभिभावकों को यह जिम्मेवारी स्वीकार करनी चाहिए। आदर भाव से महत्व को बताना चाहिए या शिक्षक को स्वयं अपने से बड़ों के प्रति आदर प्रदर्शित करना चाहिए। क्या होगा इसका राइट आंसर, ये आपके लिए मैं सवाल छोड़ देता हूँ, जरूर बतलाइएगा। इसका आसान सा जवाब है तो पता चलेगा कि आप कितना मतलब जानकारी है, और ये भी बताइएगा कि आपको कितना नंबर है, यानी कितना नंबर आया है इस सेट को बनाने के बाद। तो अगर वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।